हाय गाइस, मेरा नाम है विजय। गाइस, इंडियन मार्केट में मोटोरोला जो है काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। हर किसी महीने में जो है लगभग एक से दो फ़ोन लॉन्च करता ही है। जैसे कि आज उनका स्टार्टिंग फ़ोन लॉन्च हुआ है मोटो का G32, मतलब इस मंथ का स्टार्टिंग फ़ोन लॉन्च हुआ है और इसी मंथ में जो है दूसरा फ़ोन भी लॉन्च होने वाला है। मतलब 11 August को जो है मोटो का G62 भी लॉन्च होने वाला है। लेकिन गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि उसका जो एक ओल्डर वर्जन है मोटो का G52, उसी का ही एक स्लाइटली अपग्रेड है मोटो G62। तो बेसिकली इन दोनों फोन में डिफरेंस क्या है? सिर्फ नाम का डिफरेंस है या फिर एक दो चीज़ों का फर्क है, या फिर जो है कुछ आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा कि कोई मोटो G52 user है उनको अपग्रेड करना चाहिए या फिर जो है नहीं करना चाहिए, या फिर जो है जिनका नॉर्मल यूज़ है उनको G52 purchase करना चाहिए या फिर जो है G62 purchase करना चाहिए। मतलब जो है 11 अगस्त को जो लॉन्च होगा। लेकिन गाइस, इस वीडियो में हम जो है डिटेल में जो है इन दोनों ही फोन के बारे में बात करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि इन दोनों में क्या फर्क होगा और जो है कितनी प्राइस सेगमेंट का होगा और आपको जो है लेना चाहिए या फिर जो है नहीं लेना चाहिए। तो गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को जरूर से लाइक और शेयर करना मत भूलना। तो गाइस, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि G52 का स्लाइटली अपग्रेड वर्जन होने वाला है मोटो का G62। अब देखो, बात यहां पर हो जाती है कि जो G62 होगा ना, वो एक बेसिकली 5G category का फोन होगा और अगर लगभग प्राइस सिमिलर होगा, मतलब 15,000 रुपए के आसपास होगा और 5G आपको देखने को मिल रहा है, इसका मतलब है थोड़े बहुत आपको कॉम्प्रोमाइज देखने को मिलेंगे कंपैरिजन मोटो G52 के। अब क्या कॉम्प्रोमाइज होंगे, सबसे पहले बात करते हैं display design, look and feel के बारे में। तो ये है मोटो का G62 जो कि लॉन्च होने वाला है इंडियन मार्केट में 11 अगस्त को। लुक वाइज अच्छा है, कोई आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। ऑलमोस्ट सेम लुक आपको देखने को मिलता है मोटो G52 का, मतलब जो है लुक में कोई आपको ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन गाइस, अब यहां पर हम बात करते हैं फ्रंट डिजाइन के बारे में। वही है punch hole screen, display size भी ऑलमोस्ट सिमिलर है। डिस्प्ले जो साइज है G62 का है 6.5 इंच और G52 का है 6.6 इंच, मतलब कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, 0.1 इंच का डिफरेंस से कोई ज्यादा फर्क आपको पड़ता नहीं है। मतलब डिस्प्ले साइज सेम है, लेकिन जो डिस्प्ले क्वालिटी है ना, वहां पर आपको फर्क पड़ने वाला है। मैंने आपको क्या बोला कि अगर 5G phone है तो आपको थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज करना ही पड़ेगा। एक्चुअल में क्या है, जो G62 है वहां आपको मिलेगा IPS panel 120 hertz के फास्ट स्क्रीन रिफ्रेश के साथ में। लेकिन अगर हम पहले वाले फोन की बात करते हैं G52, तो वहां पर आपको मिलता है AMOLED screen 90 hertz का पैनल, मतलब जो है 120 हर्ट्ज आपको मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे डिस्प्ले में कॉम्प्रोमाइज है, AMOLED की जगह आपको जो है IPS panel देखने को मिलेगा। 5G category है तो यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज तो बनता ही है। और गाइस, अगर हम बात करते हैं रेजोल्यूशन के बारे में, दोनों ही फोन में फुल HD plus है, तो कोई भी डिफरेंस आपको रेजोल्यूशन में देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन गाइस, अगर हम बात करते हैं इन दोनों ही फोन के कैमरा परफॉर्मेंस के बारे में, तो वहां पर भी कोई डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जो प्राइमरी सेंसर है वो है 50 MP के साथ में, जो सेकेंडरी कैमरा है वो है 8 MP का ultra wide and third जो थर्ड जो कैमरा है वो है 2 MP के साथ में, एंड फ्रंट जो कैम है वो है 16 MP का। मतलब जो है कैमरे में भी कोई डिफरेंस नहीं है, डिजाइन में भी कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन डिस्प्ले में जो है अभी तक फर्क हमने जो है देखा है। लेकिन गाइस अगर हम बात करते हैं इन दोनों ही फोन के परफॉर्मेंस के बारे में, तो वहां पर आपको जो है डिफरेंस देखने को मिलेगा। जो G52 का स्लाइटली अपग्रेड है G62, वहां पर आपको 5G category phone मिलेगा। वहां पर चिपसेट यूज होने वाला है स्नैपड्रैगन 695, जो कि नो डाउट गाइस हम ये चिपसेट परफॉर्मेंस जो है बहुत सारे फोन के अंदर देख चुके हैं, और ओवरऑल जो परफॉर्मेंस मिलने वाला है वो भी आपको जो है काफी अच्छा देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन 695 का। लेकिन गाइस अगर हम बात करते हैं यहाँ पे मोटो G52 के बारे में, तो वहां पर आपको मिलता है चिपसेट, वो है स्नैपड्रैगन 680, जो कि 4G category का चिपसेट है। तो हमने यहाँ पर क्या देखा, 4G and 5G का डिफरेंस और चिपसेट का फर्क है, तो वहां पे हमें जो है डेफिनेटली परफॉर्मेंस में भी थोड़ा बहुत फर्क देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल हमने यहाँ पे क्या देखा है, अभी तक डिस्प्ले में चेंजेस हैं और इसके अलावा जो है परफॉर्मेंस में चेंज किया गया है, अदरवाइज जो है अभी तक सब कुछ सेम है। और गाइस अगर हम बात करते हैं यहाँ पे बैटरी परफॉर्मेंस, चार्जिंग आउटपुट के बारे में एंड सिक्योरिटी परफॉर्मेंस के बारे में, बैटरी दोनों ही फोन में जो है 5000 mAh की है, मतलब जो है बैटरी में भी कोई डिफरेंस नहीं है। चार्जिंग में आपको यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिलेगा। जो G62 है ना, जो दूसरी कंट्रीज में लॉन्च हुआ है वहां पर 15 what use किया गया था, लेकिन अब देखते हैं कि इंडियन मार्केट में कितने वॉट का जो है आपको इनबॉक्स में देखने को मिलेगा या फिर जो है कितने वॉट का जो है सपोर्ट करेगा, क्योंकि जो दूसरी कंट्री में G62 launch हुआ है ना वहां पे चिपसेट 4G है, इंडिया में जो आ रहा है वो 5G है, तो यहाँ पे चार्जिंग में भी चेंज हो सकता है, अभी तक कोई कंफर्म नहीं है, या हो सकता है कि सेम आपको जो है 15 वॉट का चार्जर देखने को मिले। और वहीं बात करते हैं G52 के बारे में, तो वहां पर चार्जिंग आपको जो है फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है, तो ये भी आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। और इस सिक्योरिटी परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं, दोनों ही फोन में आपको मिलता है साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर, क्योंकि जो G52 है वहां पे AMOLED screen तो था लेकिन अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट नहीं था। As it is same to same side mount fingerprint sensor आपको G62 के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो इस बेसिक जो डिफरेंस है हमने देखा दो या तीन चीजों आपको फर्क देखने को मिलेगा, डिस्प्ले, परफॉर्मेंस और जो है चार्जिंग का फर्क देखने को मिल सकता है। अदरवाइज जो है सारे कॉन्फ़िगरेशन, सारे जो परफॉर्मेंस है, लुक एंड फील है, एंड आपको जो है यहाँ पे स्टॉक एंड्रॉइड का जो फील मिलता है क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड, तो वहाँ पे भी जो है दोनों ही फोन में सेम देखने को मिलेगा। तो गाइस ये था आज की वीडियो में, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आएगा। जरूर से वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। कमेंट करके आप मुझे बताना आपका क्या मानना है इन दोनों ही फोन के बारे में, क्या आप वेट करोगे मोटोरोला G62 का या फिर जो है नहीं, जो भी आपके माइंड में हो आप मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। और सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट्स देखने को मिलते रहेंगे। इतना ही था आज की वीडियो में, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मिलते हैं ऐसे किसी अगले वीडियो में।